नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे daily current affairs में 1 जून 2021 के न्यूज़पेपर में से, जो कि आपके exam CHSL, combined graduate level, Delhi police, CPUSI, intelligence bureau, NTPC and other state services exam के साथ साथ बैंकिंग अवेयरनेस के लिए भी यह लाभदायक सिद्ध होगी। तो आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं नेशनल अफेयर्स में, यानी राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है Kappa एंड Delta. ये क्या है? तो यह जो है अभी जो भारत में सेकेंड लहर चल रही है, सेकेंड वेव चल रही है, the B dot one dot six one seven dot two variant of the corona virus found for the first time in India has been given a new name. यानी ये जो भारत में पहली बार मिले कोरोना वायरस के B dot one six one seven point two variant को नया नाम दिया गया है और इसका नाम दिया गया है Delta के नाम से यह जाना जाएगा। जबकि यहां मिले एक अन्य variant B dot one six one seven dot one को Kappa नाम से दिया गया है। तो ये दोनों नाम याद रखेंगे, Kappa एंड Delta. तो these form of corona virus were first identify in India in October 2020, वो भी महाराष्ट्र में यह आइडेंटिफाई हुआ था। तो डब्ल्यू एच ओ ने ग्रीक अल्फाबेट्स में, यानी W H O has also named variant found in other countries of the world based on Greek alphabets, यानी ग्रीक अल्फाबेट के आधार पर इन वेरिएंट्स के नाम रखे हैं, जिससे कि लोगों को आसानी से इसे समझा जा सके। जैसे सितंबर 2020 में ब्रिटेन में जो सबसे पहला वेरिएंट पाया गया था B dot one dot one seven को अल्फा नाम दिया गया। अल्फा, बीटा, गामा सुना होगा आप लोगों ने। B one dot three five one found in South Africa, इसका नाम बीटा दिया गया है। इसी तरह से पी डॉट वन, यह जो है दक्षिण अफ्रीका में पाए गए पी डॉट वन वेरिएंट को अब गामा नाम से जाना जाएगा। इसी तरह से दोस्तों similarly in March 2020 the variant B dot one four two seven, B dot one four two nine found in America is Epsilon, याद रखने एप्लिसन इसका नाम दिया गया है। और ब्राजील में जीटा इसको कहा जाएगा, ब्राजील में इसे क्या कहेंगे, जीटा कहा जाएगा। इसी तरह से कई देशों में मिले बी डॉट वन पॉइंट फाइव यानी dot one five two five variant को ईटा और फिलीपींस में मिले पी डॉट थ्री को थीटा नाम दिया गया है। इस तरह से नवंबर 2020 में अमेरिका में मिले B dot one dot five two six को लोटा नाम दिया गया है। तो यानी हमारे भारत में Delta, यानी भारत में जो ये Delta है जिसे B dot one dot six one 7.2 को भारत में संक्रमण की दूसरी लहर के लिए जिम्मेदार माना जा रहा है। यानी Delta is responsible for the second wave of the infection in India. This variant of the virus has been found to be more dangerous than the original virus. यानी जो ओरिजिनल जो ओरिजिनल कोरोना का वायरस है उससे ज्यादा यह खतरनाक पाया गया है। यानी भारत के अलावा दुनिया के अन्य देशों में भी इसकी मौजूदगी पाई गई है। Apart from India, its presence has also been found in other countries of the world. यानी अन्य कह सकते हैं भारत से अन्य जो पड़ोसी देश हैं वहां पर भी यही कारण है कि सारी हवाई यात्राओं को प्रतिबंधित कर दिया गया है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, AmbiTAG, यह भारत का पहला स्वदेशी टेम्परेचर data logger है। यानी Indian Institute of Technology Ropar has developed AmbiTAG, A M B I T A G, which is India's first indigenous temperature data logger developed for cold chain management. यानी भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रोपड़ ने AmbiTAG विकसित किया है, जो कोल्ड चेन प्रबंधन के लिए विकसित भारत का पहला स्वदेशी तापमान data logger है। यानी कह सकते हैं कि आत्मनिर्भर भारत की ओर भारत एक और जो है कीर्तिमान स्थापित किया। यानी it has developed a device that record the ambient temperature during the transport of vaccine, body organs and blood. मतलब यह एक ऐसी डिवाइस डेवलप की गई है जो टीकों, शरीर के अंगों और रक्त के परिवहन के दौरान परिवेश के तापमान को भी यह रिकॉर्ड करता है। यानी according to a statement release by IIT Ropar, AmbiTag is a USB shaped device that continuously record the temperature of its surrounding from minus forty to plus eighty degree in any time zone for a full 90 days on a single charge. यानी एक बार चार्ज करने पर यह पूरे 90 दिनों तक रिकॉर्ड कर सकता है। यानी according to the statement, such equipment was being imported. हम लोग इसको बल्क में आयात करते थे, कहां से? सिंगापुर, हांगकांग, आयरलैंड, चीन जैसे देशों से भारत इसे भारी मात्रा में आयात कर रहा था। तो the device will be made available to all companies involve in Covid vaccine transportation from production facilities to the last mile vaccination center in the country at the production cost of 400 rupees. यानी 400 rupees की उत्पादन लागत पर इसे उपलब्ध कराया जाएगा। हालांकि इस पर खर्च 1000 रुपीस का आ रहा है। तो AmbiTag in India has been developed by researchers from IIT Ropar, Technology Innovation Hub, Agriculture and Water Technology Development Hub and Scratch Nest.
a startup founded by 4 IIT Ropar student, इसके द्वारा स्टार्ट किया गया है। और अवध क्या है? A W A D H, agriculture and water technology development hub. IIT Ropar में एक यह शोध केंद्र है। It is a research centre at IIT Ropar. It was established with the support of Department of Science and Technology. It conducts extensive research in the field of agriculture and water. अब बढ़ते हैं दोस्तों इंटरनेशनल न्यूज में। Change in China's child policy, यानी चाइना ने जो बच्चे की जो नीति है, Child Policy है, उसमें चेंजेस लाया है। In China there has been a significant decrease in birth rate in the last few year, in view of which it has made a major change in its child policy. यानी वहां पर आप देख सकते हैं कि लगातार चाइल्ड जो रेट है, बर्थ रेट है, वो डिक्रीज हो रहा है। तो बीते कुछ वर्षों में जन्म दर में उल्लेखनीय कमी देखने को मिल रहा है, जिसे देखते हुए उसने बच्चा नीति में यानी Child Policy में बहुत सारा चेंज किया है। The Chinese side announce on Monday that each couple would now be allowed to have 3 children, यानी अब प्रत्येक जोड़े 3 बच्चे को जन्म देने की अनुमति चाइनीज सरकार ने दे दी है। तो इस तरह से decline in the birth rate in China and the effort being taken to address it, this initiative is being considered very important. तो दोस्तों यहाँ जन्म दर की कमी को देखते हुए चीन ने 2016 में एक बच्चा नीति में यानी Child Policy में बड़ा बदलाव करते हुए जोड़ों को 2 बच्चे पैदा करने की अनुमति दी थी, लेकिन कई कारणों से यहाँ जन्म दर में सुधार नहीं हुआ। जैसा कि मैंने बताया कि युवाओं में बहुत ज़्यादा यह भ्रांतियां हैं, इसलिए वो लोग वर्क पर ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं, प्राइवेट जॉब या नौकरी की चिंता, तो जिससे की वजह से बच्चे जन्म नहीं ले रहे हैं। तो यही कारण है कि वहाँ पर इम्बैलेंस, असंतुलन जैसी स्थिति उत्पन्न हो रही है। यही कारण है कि चीन ने यह निर्णय लिया है। यानी many report had come out which revealed that young couples in China did not want children due to occupational constraints and many other reasons. Working women have been facing even more challenges. यही कारण है कि यहाँ पर इस तरह का इम्बैलेंस देखने को मिल रहा है। तो यही कारण है कि चीन ने अब 3 बच्चे पैदा करने की अनुमति दे दी है। तो इस तरह से the change was approved during a Polit Bureau meeting chaired by President Xi Jinping. Reports जो है सिंहुआ वहाँ की जो रिपोर्ट है, वो समाचार एजेंसी है, चाइना ऑफिशियल न्यूज एजेंसी, ये भी ध्यान रखना वहाँ की। तो यह जो है उसने यह बताया है। अब थोड़ा सा चीन के बारे में देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह मंगोलिया, इसकी कैपिटल उलान बटोर है, ये रसिया है, मॉस्को है, इधर नॉर्थ कोरिया है, इसकी प्योंगयांग कैपिटल है, ताइवान है, ये समुद्र से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वियतनाम हनोई, लाओस की वियनतेन, म्यांमार की यहाँ पर आप देख सकते हैं नायपीडा है, और यहाँ भूटान की थिम्पू, नेपाल की काठमांडू, भारत है ही अपना, किर्गिस्तान को भी स्पर्श करता है, बिश्केक है, तजाकिस्तान की दुशांबे है, इन सब देशों को यह स्पर्श करता है। और यह कजाकिस्तान भी नू-, नूर बाजे सुल्तान, नूर सुल्तान इसकी हो गई है, पहले अस्ताना हुआ करती थी। और यहाँ की कैपिटल बीजिंग है, यहाँ के राष्ट्रपति शी जिनपिंग हैं, यहाँ की जो करेंसी है रिनबी, और मंदारिन जो है वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा भी, यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज भी है। अब बढ़ते हैं एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी में, पर्यावरण पारिस्थितिकी में pesticide is the leading cause of poisoning in India and North India is the most affected. दोस्तों आप लोग देखते होंगे कि ये कीटनाशकों का जो खेतों में प्रयोग किया जाता है यह बहुत ज़्यादा मात्रा में हमारे शरीर के लिए हार्मफुल है, और यही कारण है कि जो खेतों में यह यूज किया जा रहा है फर्टिलाइजर के साथ साथ जो पेस्टिसाइड का, मैं आपको एग्जांपल देता हूं ग्रीन रिवॉल्यूशन। तो ग्रीन रिवॉल्यूशन जब इंडिया में इंट्रोड्यूस हुआ उसके बाद बहुत तेजी से, और इन ग्रीन इन ग्रीन रिवॉल्यूशन का जो मेन एरिया कौन सा है, पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी राजस्थान, राजस्थान का गंगानगर क्षेत्र और पश्चिमी उत्तर प्रदेश यानी वेस्टर्न यूपी, इन सब क्षेत्रों में ग्रीन रिवॉल्यूशन इतनी ज्यादा मात्रा में लोगों ने fertiliser, high irrigation and high pesticide का यूज किया, सबसे ज्यादा पेस्टिसाइड का यूज किया। यही कारण है कि अब वहां पर इसके जो प्रभाव दिखने लगे हैं। वहां पर खेतों में आप देखेंगे इतना ज्यादा पेस्टिसाइड डाल दिया जाता है कि आप खेतों के बगल से गुजर नहीं सकते। नहीं, पहले धान की फसल हुआ करती थी या अन्य फसलें, तो उसकी महक आपको खेत के बाहर पता चलती थी, लेकिन अब पेस्टिसाइड महकता है या उसकी जो है बदबू आती है। तो इस तरह से यह पेस्टिसाइड की वजह से वहां पर सॉइल में पाए जाने वाले जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म थे वो सब धीरे-धीरे समाप्त हो गए। पहले आपने देखा होगा पैरोट्स आते थे खेतों में, खलिहानों में बैठे रहते थे खेती के बाद, अब वो सब धीरे-धीरे समाप्त हो रहे हैं। तो ये सब हम लोगों के इंटरफेरेंस के कारण है, और इसी का कारण ये हो रहा है कि हम लोगों में फूड पॉइजनिंग या पॉइजनिंग की समस्या। एक यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ने बोला है कि हम लोगों, लोग साल भर में कम से कम 150 ग्राम जहर खाते हैं इन्हीं सब की वजह से। अब तो ये new research on the prevalence of different type of poisoning in India has highlighted this, यानी देख सकते हैं इसमें तो जनवरी 2010 और मई 2020 के बीच किए गए 134 शोध अध्ययनों के विश्लेषण से यही पता चलता है कि कृषि और घरेलू गतिविधियों के लिए कीटनाशकों के व्यापक उपयोग के कारण 63% यानी इस पॉइजन का सबसे बड़ा काज है ये कीटनाशक, यानी इस विषाक्तता का सबसे अहम रीजन है। An analyst of 134 research studies conducted between January 2010 and May 2020 revealed that owing to the widespread use of pesticide for agriculture and domestic activities. Pesticide was the most important cause of poisoning with an overall prevalence of 63%. यानी टोटल 100 में 63% कॉज है क्या? Pesticide. According to the study published in the British Medical Journal on May 2021, the prevalence of pesticide poisoning was 65% in the adult population and 22% in children. यानी 65% युवाओं में, वयस्क आबादी में कीटनाशक विषाक्तता पाई जा रही है, जबकि बच्चों में 22%। इस पर बहुत आवश्यक हो गया ध्यान देना। तो एन एनालिस्ट मतलब रीजन वाइज अगर हम बात करें तो इसका सबसे अधिक प्रभाव कहाँ है? उत्तर भारत में, क्योंकि अब देखिए सबसे ज्यादा ग्रीन रिवोल्यूशन वाला एरिया कौन? पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश एंड राजस्थान क्षेत्र। तो यह जो है नॉर्थ, यहाँ 79% लोग जो है यानी तीन चौथाई से अधिक विषाक्तता के, यानी कह सकते हैं पॉइजन से। और it was followed by South India 65.9 and then Central India 59.2 and Western India 53.1 and Uttar पूर्व यानी North East India 46.9 and Eastern India 38.5 में यह पॉइजन पाया जा रहा है। तो इस तरह से तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि हम लोग जो खेतों में अपने Pesticide का यूज कर रहे हैं अंधाधुंध, खेतों को बचाने के लिए, ज़्यादा फसल को उत्पादकता को बढ़ाने के लिए, उसके साइड इफेक्ट दिखने लगे हैं। नॉर्थ इंडिया में आज आप देखते हैं कि युवाओं में भी तीसरे यानी तीसरे चरण का कैंसर डायग्नोस हो पा रहा है, पता ही नहीं चल पा रहा है लोगों को कैंसर हो जा रहा है, बहुत सारी बीमारियां घेर रही हैं। तो इन सब के साइड इफेक्ट शुरू हो गए हैं। समय रहते हुए इस पर अगर ध्यान नहीं दिया गया, हम ऑर्गेनिक खेती पर अगर ध्यान नहीं दिए, नेचुरल क्रॉप पर ध्यान नहीं दिए, तो ये जो हम लोग भोजन कर रहे हैं ये सब पेस्टिसाइड्स में मिला हुआ भोजन है और इससे जो है आने वाले दिनों में और संकट उत्पन्न होगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है various national international personality news में CII elected TV Narendran as the new president. CII ने टीवी नरेंद्रन को नया अध्यक्ष चुना। तो industry body CII said that it has chosen Tata Steel Limited CEO and Managing Director TV Narendran as the new chairman for 2021-22. Narendran took over from Uday Kotak, Managing Director and Chief Executive Officer of Kotak Mahindra Bank Limited. यानी यह जो स्थान लेंगे उदय कोटक से यह पदभार ग्रहण करेंगे। तो नरेंद्रन कई वर्षों का उनका एक्सपीरियंस है। वह 2016-17 के दौरान CII के पूर्वी क्षेत्र के भी प्रेसिडेंट रहे हैं। CII Jharkhand के भी अध्यक्ष होने के अलावा कई राष्ट्रीय समितियों का वो उन्होंने नेतृत्व किया हुआ है। तो apart from this Sanjeev Bajaj chairman and managing director Bajaj Finance Limited has been made the nominee chairman of the chamber for 2021, while Pawan Munjal, chairman and chief executive officer of Hero MotoCorp Limited, will be the vice president या vice chairman of CII for CII for 2021-22। याद रखेंगे। और CII क्या है, तो इसको कहेंगे कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, यानी भारतीय उद्योग परिसंघ। 1895 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। अब बढ़ते हैं दोस्तों पुस्तकें और पुरस्कारों में। तो यहां पर आप देख सकते हैं विक्रम संपत ने यह दो पुस्तकें लिखी हैं, खंड एक खंड दो। तो खंड एक है जो है यहां पर आप देख सकते हैं echoes from a forgotten post, और दूसरी जो पुस्तक है एक कॉन्टेस्टेड लीगेसी, यानी इसमें पूरा उन्होंने किसके बारे में बताया है, इसमें इन्होंने पूरा बताया है इसमें सावरकर जी के बारे में, उनके संघर्षों के बारे में, कब जेल गए कब बाहर आए, 1966 तक का पूरा दिया है ब्यौरा। तो यह अभी जो है जुलाई में यह लॉन्च होगी 2021 में, ये 2019 में लॉन्च हुई थी। और रवि शास्त्री जो कि कोच भी हैं और जो है इन्होंने क्रिकेट में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया है, तो इनकी पहली पुस्तक है star gazing the players in my life. ये भी पुस्तक आने वाली है, इसी 25 जून तक यह लॉन्च हो जाएगी। तो यह पुस्तक का नाम और राइटर का नाम याद रखिएगा, विक्रम संपत। अब बढ़ते हैं दोस्तों banking and finance related news में। Tata Digital buy 64% stake in Big Basket. Tata Digital ने बिग बास्केट में 64% हिस्सेदारी खरीदा। तो इस तरह से this is the largest ever stake purchase deal in the e commerce platform in India. Tata Digital has invested 200 million dollar as primary capital, यानी प्राइमरी पैसे के रूप में 20 करोड़ डॉलर का यह निवेश किया है और यह निवेश 2 अरब डॉलर के वैल्यूएशन पर हुआ है। After this deal now China's Alibaba and Actis LLP will be out of Big Basket. Till now both of them had more stake in the company, यानी इनका ज्यादा इसमें हिस्सेदारी है। और इस डील को भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने मंजूरी दे दी है। भारत में बिग बास्केट का 25 शहरों में कारोबार है। इसके पास 50,000 स्टॉक रखने की यूनिट्स है। बिग बास्केट में चीन की रिटेल कंपनी अलीबाबा का जो स्टैक है वह 29% है। इसी तरह से आप देख सकते हैं अबराज ग्रुप है, एसेंट कैपिटल है, हेलियान वेंचर पार्टनर्स है, यह सब जो है इसके इसमें कुछ ना कुछ इनका शेयर है। अब बढ़ते हैं दोस्तों स्पोर्ट न्यूज में। एशियाई बॉक्सिंग चैंपियनशिप, कल आप लोगों ने देखा होगा महिलाओं का, आज पुरुषों का जो है रिजल्ट आ चुका है। तो भारतीय मुक्केबाज संजीत 91 केजी वर्ग में, ये भी ध्यान रखिएगा, कभी-कभी पूछ लेता है किस किलोग्राम वर्ग में, किस कैटेगरी में, तो एशियाई मुक्केबाजी में उन्होंने स्वर्ण पदक जीता। संजीत सिंह ने 5 बार के एशियन चैंपियन और रियो ओलंपिक के रजत पदक विजेता कजाकिस्तान के मुक्केबाज वासिली लेविट को हराया।
और अमित पंघाल 52 किलोग्राम में 3-2 से वो हार गए और वह विश्व चैंपियन उज्बेकिस्तान के मुक्केबाज ज्वाइरो शाखोबिदीन से 3-2 से वो हारे हैं। इसी तरह से शिवा थापा, शिव थापा का नाम सुना होगा, असम से हैं। शिव थापा को भी फाइनल में एशियाई खेलों में रजत पदक विजेता मंगोलिया के बातर सुख चिंजोरिंग से 3-2 से हारना पड़ा। तो इस तरह से इन दोनों मुक्केबाजों को रजत पदक से ही संतोष करना पड़ा। और भारतीय महिलाओं ने कल ही आपने देखा होगा न्यूज में कि एक स्वर्ण तीन रजत के साथ छह कांस्य सहित दस पदक जीते हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों कोपा अमेरिका कप, जिस पर जो है कोरोना के बादल छाए हुए हैं, यानी अर्जेंटीना के हटने के बाद अब ब्राजील करेगा टूर्नामेंट की मेजबानी, याद रखेंगे। और अभी शेड्यूल बदलने या उसकी कोई पुष्टि नहीं की गई है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं अर्जेंटीना और कोलंबिया को कोपा अमेरिका की संयुक्त मेजबानी सौंपी गई थी, लेकिन अर्जेंट जो कोलंबिया है, जो भी साउथ अमेरिकन कंट्री है, उसकी कैपिटल बोगोटो है। Colombia had already been dropped as united host due to the political turmoil there, यानी वहां पर राजनीतिक उथल-पुथल की वजह से ऐसा हुआ। फिर अर्जेंटीना ने अकेले ही मेजबानी के लिए कहा, लेकिन वहां पर कोरोना के वायरस का संक्रमण ज्यादा तेज हुआ तो इसे हटा दिया गया। और कोपा अमेरिका कप का आगाज अभी 14 जून से होना है और पहला मैच अर्जेंटीना एंड चिली के बीच होगा। इस तरह से ब्राजील 10 टीमों की इस टूर्नामेंट में ब्राजील ग्रुप ए ग्रुप में ब्राजील, पहले ग्रुप में ब्राजील, कोलंबिया, इक्वाडोर, पेरू और वेनेजुएला है, जबकि दूसरे ग्रुप में Argentina, Bolivia, Chile, Paraguay and Uruguay है। और कोपा अमेरिका का कप का जो है छठी बार ब्राजील में आयोजन हो, पिछले साल भी ब्राजील में ही हुआ था। और Argentina has hosted the Copa America maximum time nine time, 9 बार यहां पर हुआ है, जबकि उरुग्वे ने सात बार, सात सात बार उरुग्वे और चिली ने मेजबानी की है। और दोस्तों कोपा अमेरिका में कप को जो है अमेरिका ने सबसे ज-, अम-, मतलब उरुग्वे ने सबसे ज्यादा बार 15 टाइम ये जीता है और अर्जेंटीना ने 14 टाइम और ब्राजील ने 9 टाइम कोपा अमेरिका का चैंपियन बन चुका है। ये सब। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट डेज में। आज वर्ल्ड मिल्क डे है 1 जून को। इस दिन को मनाने की शुरुआत 2001 में हुई थी और इसको FAO food and agriculture organisation के द्वारा यह की गई थी। भारत में 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है, यह भी ध्यान रखेंगे। और इस बार का जो थीम है पर्यावरण, पोषण, सामाजिक आर्थिक सशक्तिकरण के साथ साथ डेयरी क्षेत्र में स्थिरता, यानी sustainability in the dairy sector with message around the environment, nutrition and socio economics. दोस्तों दूध के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान भारत का ही है। इसी तरह से गाय के दूध में प्रथम स्थान अमेरिका का है। और दोस्तों ये भी याद रखेंगे, भारत में 1970 में ऑपरेशन फ्लड आया, दुग्ध क्रांति जिसे कहते हैं। पूछ लेता है ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है, तो दुग्ध क्रांति से है। और भारत में दुग्ध क्रांति का जनक डॉक्टर वर्गीस कुरियन को कहा जाता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, let us talk about some important fact में आज हम बात करेंगे पंचायती राज व्यवस्था के बारे में। तो पंचायती राज व्यवस्था है क्या, यानी डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ द पावर, यानी सत्ता का विकेंद्रीकरण, सत्ता आपके द्वार, यानी गांव-गांव तक सत्ता का जो है कह सकते हैं विकेंद्रीकरण किया गया है। तो भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। लॉर्ड रिपन का नाम तो सुना ही होगा। लॉर्ड मेयो के काल में फर्स्ट सेंसस स्टार्ट हुआ था और रेगुलर सेंसस लॉर्ड रिपन के काल से ही 1881 से स्टार्ट हुआ था, याद रखेंगे। तो इस तरह से वर्ष 1882 में लॉर्ड रिपन ने स्थानीय, स्थानीय शासन के प्रस्ताव को लाया, जिसे स्थानीय शासन संस्थाओं का मैग्ना कार्टा कहा गया। और इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1919 में dyarchy was implemented in provinces and local self government was placed in the list of transferred subject. हस्तांतरित विषयों की सूची में, आरक्षित और हस्तांतरित था ना, तो इसे हस्तांतरित विषयों की सूची में डाला गया था। और दोस्तों इन 90 जब भारत हमारा स्वतंत्र हुआ, महात्मा गांधी जी पंचायतों के गठन के बारे में बहुत ज्यादा प्रयासरत थे। तो भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम की स्थापना 1952 में हुई। राष्ट्रीय विस्तार सेवा 1953, नेशनल एक्सटेंशन सर्विस 1953 की कार्यप्रणाली की जांच के लिए ही 1957 में भारत सरकार ने बलवंत राय मेहता कमेटी का गठन किया। यानी बलवंत राय मेहता को इसीलिए पंचायती राज का शिल्पकार कहा जाता है। और उन्होंने अपनी रिपोर्ट दी जिसे जनतांत्रिक विकेंद्रीकरण योजना स्थापित करने की सिफारिश की। और यही जनतांत्रिक विकेंद्रीकरण बोला ना मैंने, डिसेंट्रलाइजेशन, तो विकेंद्रीकरण को ही पंचायती राज कहा जाने लगा। तो इस तरह से उन्होंने जो बलवंत राय मेहता की त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था, यानी थ्री टीयर, यानी ब्लॉक ग्राम स्तर, ब्लॉक स्तर एंड डिस्ट्रिक्ट लेवल, और यही आज भी लागू है। और 1958 में यह स्वीकार कर ली गई थी। दोस्तों सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था राजस्थान में 2 अक्टूबर 1959 को नागौर जिले से इसका उद्घाटन किया गया। फिर उसी के बाद आंध्र प्रदेश में यह प्रणाली भी 1959 में अपनाई गई। उसके बाद धीरे धीरे भारत के कई राज्यों में, लेकिन बिना संवैधानिक अमली जामा पहने इसको वह मूर्त रूप नहीं मिल रहा था, कंक्रीट फॉर्म में यह नहीं आ पा रहा था। फिर इसके बाद अशोक मेहता कमेटी आई इन 1977 में। हालांकि 1960 से लेकर के 1977 के बीच में बहुत सारी छोटी-छोटी कमेटियां बनाई गई थी, लेकिन आपके एग्जाम में सबसे महत्वपूर्ण रहेगा बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता। इन्होंने कहा कि इसको थ्री टीयर की जगह टू टीयर किया जाए, यानी जिला स्तर पर जिला परिषद और उसके निचले मंडल मंडल पंचायत, जिसमें 15 टू 20,000 की आबादी वाले गांवों को शामिल किया जाए। हालांकि 1977 में जनता पार्टी की सरकार थी, इसे कई राज्यों ने लागू करने का प्रयास भी किया। फिर 1980 में जनता पार्टी, यानी उसके बाद एक दो साल शासन किया ही था, फिर बाद में 1980 में कांग्रेस पार्टी आई, फिर नई समिति का गठन किया गया। मैंने बताया ना कि कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, आंध्र, इन सब लोगों ने इसे पुनर्जीवित करने का प्रयास किया, लेकिन यह सक्सेस नहीं रही। फिर जी वी के राव समिति आई 1985 में, तब तत्कालीन प्रधानमंत्री राष्ट्र प्रधानमंत्री राजीव गांधी हुआ करते थे। तो इस तरह से उन्होंने प्रबंध विषय में जी वी के राव की अध्यक्षता में समिति की गठन किया गया और इन्होंने कहा कि पंचायती राज व्यवस्था को चार स्तरीय कर दिया जाए, मतलब इसमें जो है फोर टीयर कहा, यानी राज्य स्तर पर राज्य विकास परिषद यानी स्टेट डेवलपमेंट काउंसिल, जिला स्तर पर जिला परिषद डिस्ट्रिक्ट काउंसिल एंड मंडल स्तर पर मंडल मंडल पंचायत, मॉडल पंचायत एंड ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत की सिफारिश की थी। इसे भी नहीं स्वीकार किया गया। फिर 1985-86 में एल एम सिंघवी समिति 86 में आई, याद रखना। तो इन्होंने जो है कहा कि राजीव गांधी की सरकार उस समय भी थी, ध्यान रखिएगा। तो इन्होंने कहा कि इसको संवैधानिक अमलीजामा जब तक नहीं पहनाया जाएगा तब तक यह मूर्त रूप नहीं लेगा। तो इस तरह से उन्होंने कहा कि एक नया अध्याय संविधान में जोड़ा जाना चाहिए इस पे। फिर पी के थुंगन साहब आए 1988 में, उन्होंने भी यही संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश की और जिसके कारण 64 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था। याद रखिएगा, चौसठवें संविधान संशोधन के तहत पंचायती राज व्यवस्था को लोकसभा में पारित किया गया, लेकिन उसके बाद लोकसभा भंग हो गई, फिर यह निरस्त हो गया। फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में पीवी नरसिम्हा राव की सरकार आई और सर्वप्रथम उन्होंने पंचायती राज व्यवस्था को ही कायम करने के लिए 73 में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत 1992 में लाए और जो कि पारित हुआ और 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को पंचायती राज व्यवस्था लागू हुई। तो इस तरह से आज हम इन समितियों की बात करेंगे, फिर एक क्लास और लेंगे, आगे का जो प्रोसेस है संविधान संविधान में इसमें कहाँ कैसे पैसा आता है, इन सब की जानकारी हम नेक्स्ट क्लास में लेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं रंजन कुमार, सुभाष रानी, अग्निश्वर चटर्जी, अनुराग उपाध्याय, रोली सरोज, हेमंत शर्मा, अंकिता राठौर, मोनिका तिवारी, संजय नेगी, रेणु बाला, पूर्णिमा जायसवाल, सूरज उपाध्याय, आयशा रहमान, निधि राठौर, मोहम्मद हसन, सचिन वशिष्ठ, एकता, उल्लास चंद्र राणा, ध्रुव पारिक, संध्या गौतम, विनोद जायसवाल। इतने लोगों ने लाइक और कमेंट दोनों किया है। आशा करता हूं कि आज और ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देंगे। तो आप लोगों के सामने पहला प्रश्न है, what is the name of the B one dot six one seven dot two variant of the corona virus found for the first time in India? यानी भारत में पहली बार मिले कोरोना वायरस के जो यह वेरिएंट है उसका क्या नाम दिया गया? अल्फा, बीटा, गामा या Delta? नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which institute has developed India's first indigenous temperature data logger named AmbiTAG? IIT Roorkee, IIT Ropar, IIT Chennai, IIT Mumbai. And next question है, recently which country has changed its child policy by allowing people to have 3 children? Bharat, America, चीन, बांग्लादेश। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to a study which area of India has the highest prevalence of poisoning? North India, South India, Western India, North East India. And next question है, who has been appointed as the president of Confederation of Indian Industry? Uday Kotak, TV Narendran, Sanjeev Bajaj, Pawan Munjal. And next question है, what percentage stake has Tata Group's digital company Tata Digital purchase in the online grocery company Big Basket recently? 54%, 60%, 64% या 68%? नेक्स्ट है, which Indian boxer has recently won the gold medal in 91 kg category in the Asian Boxing Championship? यानी हाल ही में किस भारतीय मुक्केबाज ने एशियाई मुक्केबाज चैंपियनशिप के 91 किलो वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है? Sanjeet Singh, Vikas Krishna, Shiv Thapa, Amit Panghal. And next question है, कोपा अमेरिका कप की मेजबानी किस देश को मिली है? अर्जेंटीना, ब्राजील, चिली या उरुग्वे? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is World Milk Day celebrated? 30 मई, 31 मई, 1 जून या 2 जून? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, last question, which of the following committee is not related to the Panchayati Raj system? Balwant Rai Mehta, P K Thungon, Rangarajan, Ashok Mehta committee. तो इस दसों प्रश्न के आपको उत्तर देने हैं। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा और दोस्तों अच्छा लगे तो please like, share, subscribe and bell icon दबाना ना भूलें। Thank you दोस्तों।